यूपी की राजधानी लखनऊ में कल रात से लगातार मूसलाधार बारिश हो रही है, जिसके चलते पूरा लखनऊ जलमग्न है। मैं इस वक्त जहां मौजूद हूं ये आशियाना है, ये से चौराहा है, ये बाजार खाला चौराहा है, पर ये आशियाना जो है आज सबका ही डूबा डूबा सा है। क्या आशियाना, क्या दुकान, क्या चौराहे, क्या कोचिंग सेंटर्स, क्या अस्पताल और क्या इस पानी के बीच से निकलते हुए ये तमाम वाहन जो आपको देख रहे हैं, किस तरह से पानी जो है काफ़ी। सर, कितना दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है आप लोग को? बाइक आपकी देख रहा हूँ पूरी डूबी हुई है, क्या क्या परेशानियाँ हो रही हैं?
ये मत पूछिए।
काफ़ी आप आपके पैर वैर भी सब भीग गए हैं यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं बाइक को कंट्रोल करना भी बड़ा मुश्किल ऐसे में है। आपको हम तस्वीरें भी दिखाते चलेंगे। पहले आप मेरे पीछे एक तस्वीर दिखाता हूँ मैं आपको। ये ठेला आपको दिख रहा होगा, इस ठेले के ओर ज़रा चलिए। इस ठेले को आप अगर देखेंगे, ये ठेला बीचों बीच है। आम दिनों में ये ठेला जो है फल और सब्जियां लिए पूरे आशियाना चौराहे इलाके में घूमता है, टहलता है, फिरता है। लेकिन आज ये ठेला जो आप देख रहे हैं, आज ये ठेला खाली है, क्योंकि ये ठेला भी मजबूर है इस जलमग्न जगह पर डूबने के लिए। और निकलते हुए लोग तमाम, कई लोग ऐसे हैं यहाँ पर जो राह तक रहे हैं मदद के लिए। तो वहीं जो बेसमेंट की जितनी दुकानें हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर, वो सारी की सारी दुकानें बंद कर दी गई हैं। आपको हम अलग अलग जगह यहाँ से लेकर चलेंगे, आपको दिखाएंगे। इधर आइए हमारे साथ। ये देखिए गाड़ियाँ लगातार निकल रही हैं और जो वेग है पानी का वो आप देखिए इन गाड़ियों के साथ साथ। ये जो गाड़ियाँ मैं आपको दिखा रहा हूँ, उन गाड़ियों के साथ साथ जो वेग है पानी का, उससे आपको अंदाज़ा लगेगा कि किस तरह के हालात इस वक्त आशियाना लखनऊ में हुए हैं। और यहाँ से आपको मैं आगे भी ले चलूँगा दिखाने के लिए। आप देख सकते हैं कि ये जेब्रा क्रॉसिंग जो है ये पूरी जलमग्न है। जेब्रा क्रॉसिंग तक पानी पूरा आ गया है और हमारे लिए मूवमेंट कठिन है यहाँ पर, क्योंकि जो पानी का फ्लो है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ वो काफ़ी यहाँ पर ज़्यादा तेज़ है। उसके बाद भी आपको मैं एक तस्वीर यहाँ से दिखाएंगे। या आप देख सकते हैं सामने जो एक फूड कोर्ट आपको नज़र आएगा यहाँ पर। आप मेरे इस तरफ देखेंगे तो आपको एक फूड कोर्ट ज़रूर नज़र आएगा और ये फूड कोर्ट जो है ये भी पानी में डूब गया है। और ये आलम यहाँ पर है। और करीब आइए थोड़ा हमारे साथ। ये जो फूड कोर्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ ये पूरी तरीके से यहाँ पर डूब गया है। जो तमाम दुकानें हैं यहाँ पर देखिए रेनकोट भी लिए हैं। क्या भाई, क्या दिक्कत हो रही है? बारिश हो रही है बहुत,
कोई दिक्कत नहीं हो रही, बड़ा मजा आ रहा है। चाय दूध लेने गए तो चाय पीने जा रहे हैं बारिश के मौसम।
मजा आ रहा है यार, तुम्हें मजा आ रहा है यहाँ पर लोग डूबे पड़े हुए हैं। क्या भाई, क्या कितनी दिक्कतें हो रही हैं?
बहुत सारी दिक्कतें हो रही हैं, इतना पानी भरा हुआ है।
ये कह रहे मजा आ रहा है, भाई साहब कह रहे मजा आ रहा है।
हाँ, अरे उनको आ रहा होगा ना भाई, हमें तो नहीं आ रहा है इतना बारिश में।
क्या क्या प्रॉब्लम्स हो रही हैं
देख रहे हैं इतना पानी भर गया है यहाँ पर, क्या ही गवर्नमेंट कर रही है सब। नहीं ये।
देख सकते हैं यहाँ पर आशियाना के हालात। आपको हम थोड़ा सा और आगे लेकर चलें, थोड़ा सा और तस्वीर आपको दिखाएं। उससे पहले आप मंजर समझ लीजिए। ये तमाम छोटे दुकानदार हैं, छोटे दुकानदारों से भी बात करना ज़रूरी है। देखिए ठेला है इनका, और ठेला जो है ये आज बंद पड़ा हुआ है और इनसे भी बात की, हमारे लिए भी थोड़ा कठिन यहाँ पर मूवमेंट है। आगे आ जाइए, आगे आ जाइए, इधर आ जाइए, आगे आइए, आगे आइए। क्या परेशानी हो रही है बताइए?
परेशानी, ना घर है ना द्वार है, सब चुई रहा। देखो बन में पड़े हैं, ना खाक ना ठिकाना, ना कुछ, ना कोई कमाए वाला ना दमाए वाला।
ये ठेला आप ही का है?
हाँ।
क्या लगाती हैं डेली?
अरे ये दुकान है, ये गोल वाली है।
क्या दुकान है, काहे की है?
अरे मैं मसाला फसाला वही थोड़ा बहुत बेचते हैं। और आज बंद दुकान, आज कहाँ से लाए जाता बेचे,
आज नहीं, आज बंद है दुकान आपकी?
तो लगाइए का
कहाँ से लाए?
क्यों, क्या दिक्कत है?
अरे दिक्कत बहुत है, एक लड़का है नशेड़ी भंगेड़ी, अकेले कमाते खाते।
नहीं तो यहाँ पर जो इतना ये है, पानी से कस्टमर नहीं आ रहा होगा।
हाँ, पानी से कस्टमर नहीं आ रहा।
जो छोटे दुकानदार हैं उनके लिए इस तरह की बारिश, ये देखिए मसला है। बड़ी दुकान है तो चलिए शटर गिर गए हैं, फूड कोर्ट है शटर गिर गया है, लेकिन इन छोटे दुकानदारी जो है उनका खासा नुकसान हो जाता है, जिनकी दिन की कमाई 500-1000 होती है। काचा कुछ मसाला बेचते हैं, कुछ कुछ करते हैं, लेकिन आज इन सब की भी कमाई पूरी तरीके से यहाँ पर ठप नजर आती है। क्या दिक्कत हो रही है? काफ़ी पानी लखनऊ में भरा है आज।
लखनऊ में आज काफ़ी पानी, हम लोग तो सीतापुर से आए हुए हैं, लेकिन सुबह से हम लोगों को गाड़ी यहीं पार्क कर दिए हैं, कहीं जाना मुश्किल हो रहा है, बहुत पानी।
सब पानी में एक एक फीट पानी भरा हुआ है, बहुत दिक्कत हो रही है।
दिक्कत हो रही है।
हाँ।
कहाँ जा रहे थे?
यही लखनऊ आए थे, सीतापुर से कुछ काम था इस वजह से, लेकिन कहीं जाना हो नहीं पा रहा।
अरे हम तो थोड़ा काम सा।
लखनऊ को स्मार्ट सिटी कहा जाता है, तो कैसा एक्सपीरियंस
स्मार्ट सिटी कहा जाता है।
स्मार्ट सिटी तो मालूम नहीं दे रहा है ये स्मार्ट सिटी तो।
अब स्मार्ट सिटी कैसे इसको घोषित करें, सब पानी भरा हुआ है, कैसे क्या हो सकता है।
स्मार्ट नहीं लग रही आपको?
नहीं लग रही।
आपको?
हमको भी नहीं लग रही।
देखिए आइए इन लोगों से ही बात कर लेते हैं, तमाम लोग जॉब के लिए जा रहे हैं। अरे जनाब ये बताइए कि लखनऊ को स्मार्ट सिटी कहते हैं और मैं जहाँ इस वक्त खड़ा हूँ, आपकी बाइक जहाँ रुकी है, इसको देखकर क्या कहेंगे इसके बारे
बहुत ही दुख हो रहा है वाकई कि जब लखनऊ की ये हाल है तो आसपास के जगहों के तो क्या ही गैस किया जाए। और कहीं ना कहीं सब वो है कि समय के साथ।
में? स्मार्ट सिटी नहीं लग रही आपको?
नहीं, हमें तो नहीं लग रही कहीं से भी।
आपको नहीं लग रही?
बिल्कुल नहीं भैया, बिल्कुल नहीं। देखिए पूरा हम डूब चुके हैं, गाड़ी भी बंद हो जाती है इस बार।
नगर निगम दावे करता है कि ये स्मार्ट सिटी है, एक सब कुछ।
नगर निगम भैया गड्ढे कितने हो गए रोड के बाद, ये तो देखिए अभी मैं बाइक लेके गिर गया था तो वही।
सर दावे करने से कुछ नहीं, हालात देखिए आप सर, हालात देखिए, दावे करने से कुछ नहीं होता है।
स्मार्ट सिटी थोड़ी ना हो रही है।
आप स्मार्ट सिटी ऐसे नहीं घोषित कर सकते हैं सर। यहाँ पे कितनी समस्याएं हो रही हैं लोगों को, दिक्कतें सर आपके सामने है, आदमी चल नहीं पा रहा है, सर्विस पे नहीं जा पा रहा है, आने वाले समय में पता नहीं कहाँ कैसे क्या करके निकल रहा है घर के बाहर, दूध लेना मुश्किल।
क्या दिक्कतें हो रही हैं? कहाँ नौकरी पे जा रहे हैं?
जी।
हाँ, नौकरी में हम लोग की प्राइवेट जॉब है, MR है, कम ट्रांसपोर्ट नगर।
कहाँ पे ऑफिस है? कहाँ पे ऑफिस, कहाँ पे है? ट्रांसपोर्ट नगर बाइक से जाएंगे?
हाँ, और इसी तरह से पूरे रास्ते बंद हैं और घूमते घामते पहुंच रहे हैं।
और सबसे बड़ी सर परिवहन विभाग के दुर्घटनाग्रस्त होने के सर, यहाँ पे लोग बुजुर्ग चलते हैं, ई रिक्शा चलता है सर, गड्ढों का कोई देख नहीं आया ना सर, इस गड्ढों में क्या है क्या नहीं है, कोई सबसे बड़ी मुद्दा ये है।
ये बड़ी बात है, क्योंकि जब पानी भरता है ना तो आपको नहीं पता है। देखिए वो एक ऊपर से सितम पानी का, एक ज़मीन पर सितम पानी का, आपको नहीं पता अगला कदम गड्ढा है या सड़क है। और ये दिक्कतें हैं यहाँ की लखनऊ वासियों की, जो शायद स्मार्ट सिटी कहने में आज हिचकिचा से रहे हैं।
मेरे एक तरफ है दवाई तो वहीं दूसरी तरफ है पढ़ाई, और यूं कहूं कि आज दोनों पर ही है बनाई। कुछ यही सितम है आज लखनऊ का। आशियाना में मौजूदगी मेरी है। पहले आप पढ़ाई को मैं आपको दिखाता हूँ। पढ़ाई से मेरा मतलब यहाँ पर यह है, ये स्वामी विवेकानंद इंटर कॉलेज है, जहाँ अगर आप देखेंगे तो उसकी चौखट के अंदर तक पानी लबालब भर आया है और ये कॉलेज जो है फिलहाल आज बंद है। ज़रूर ये प्ले ग्रुप है, छोटे छोटे बच्चे यहाँ पर आते हैं, हालांकि ऑर्डर भी डीएम का है, लेकिन यहाँ पर चहलकदमी जो स्टाफ है आज उसकी भी नहीं है। बाहर पोस्टर ज़रूर लगा है welcome to the play group, पर हालात कुछ इस तरह के यहाँ आशियाना लखनऊ के इस वक्त हैं कि कोई welcome करने वाला शायद ही है। अब उसके बगल में आपको मैं दिखाता हूँ दवाई। अब ये दवाई को देख लीजिए, ये आपको दिखा सकता हूँ एक मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल है। ज़रूर ये अंदर से मल्टी स्पेशलिटी है, फुल एयर कंडीशनर है, लोग यहाँ के काफ़ी आते भी हैं यहाँ पर, लेकिन यहाँ जो पेशेंट है ना वो जब यहाँ पर आएंगे तो कैसे आएंगे वो हम आपको दिखा रहे हैं। और ये एक और नज़ारा है आपकी अपनी लखनऊ स्मार्ट सिटी का, जिसको कि तमाम यहाँ के लोग अब शक की निगाहों से देख रहे हैं कि अगर यही स्मार्ट सिटी है तो शायद पुराना लखनऊ ही बेहतर था जिसमें स्मार्ट नहीं लिखा था। और यहाँ से ये जो तस्वीर आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये आप इससे अंदाज़ा केवल लगाइए कि ये पानी का स्तर जो है अब कैसे कम होगा या बढ़ेगा, क्योंकि जो मौसम विभाग का अनुमान है कल तक इस तरह की बारिश होनी है, रुक कर होनी है, तेज़ होनी है, पर जैसे ही बारिश यहाँ दोबारा बढ़ेगी तो आप मान कर चलिए कि दोनों ही तरफ, यानी कि पढ़ाई और दवाई, दोनों ही तरफ जल स्तर भी बढ़ेगा और लोगों के लिए समस्याएं भी। कैमरामैन संजय के साथ समर्थ श्रीवास्तव, लखनऊ, aaj tak.